नमस्कार। जोड़ों का दर्द, प्रत्येक व्यक्ति जो है उसे ये शिकायत होनी ही है, किसी को कम उम्र में, किसी को ज्यादा उम्र में। लेकिन उपाय क्या है? मेथी दाना जो कहते हैं ना, मेथी दाना वो रामबाण है कि जितनी उम्र आपकी है आपको सिर्फ उतने दाने गिनकर खाने हैं। यानी कि मानिए आप 30 साल के हैं तो आपको रोज सुबह उठ के जो है 30 दाने मेथी दाने के गर्म पानी के साथ खाने हैं। आपके शरीर की वायु वात दोष को, बाय को पूरी तरह से निकाल देगा। जिसकी जितनी उम्र उतने दाने खाएं और आप देखेंगे कि आपके शरीर में जो फुर्तीलापन है वो कैसे आएगा, जो जोड़ों की दर्द है किस तरह से पूरी खत्म हो गई। दूसरी चीज, लोग सोचते हैं कि ट्यूब लगाने से, तेल लगाने से जल्दी आराम मिलता है, तरह-तरह के चीजें हम ढूंढते हैं, लेकिन बहुत ही आसान और सस्ता उपाय बताती हूँ कि आपको क्या करना है। 30 एम एल जो है सरसों का तेल लेना है, उसमें 4 कलियां लहसुन की जो है डालकर कम आंच पे भूनना है जब तक कि वो कलियां जो है पूरी तरह से काली ना हो जाएं। जब वो पूरी तरह से काली हो जाएंगी उसे हल्का सा ठंडा होने रख दें, छान कर जहां भी आपको दर्द है उस पर मालिश करें हल्के हाथों से और वैसे ही उसे लगा रहने दें। जब आप दिन में 2-3 बार मालिश करेंगे ना, दूसरे दिन से ही आपको इतना आराम मिलेगा, क्योंकि लहसुन के जो गुण हैं वो आपके शरीर में जाना शुरू हो जाएंगे और आपकी दर्द को पूरी तरह से खत्म कर देंगे। तीसरी चीज, बच्चे, जिन भी बच्चों को दर्द रहता है आपको क्या करना है कि मेथी दाने के साथ जो है सौंफ, जो मीठी सौंफ आती है उसका पाउडर जो है मिक्स करके बना ले। 50 ग्राम आपको मेथी दाना लेना है, 100 ग्राम सौंफ लेनी है, दोनों को मिक्स करके बना ले। आधा आधा चम्मच अपने बच्चों को दे, जो उनके शरीर की गंदगी है वो बाहर निकलेगी, जो शरीर में वायु बढ़ गई है वो बाहर निकलेगी और किसी भी तरह की दर्द है आप बिना दवाई से उन्हें ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।